हाय फ्रेंड्स, कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जो अच्छा फंडामेंटल्स के बावजूद भी अंडर वैल्यूड रहती है। और दोस्तों आज हम ऐसी एक कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं जिसका नाम है लॉयड इंजीनियरिंग। सेम कंपनी जो कुछ दिनों पहले लॉयड स्टील के नाम से जानी जाती थी। तो वो कौन से कारण है जो इस कंपनी को एक अच्छा प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट के हिसाब से आपको देखना चाहिए और क्या आपको रिटर्न इसमें उम्मीद करनी चाहिए, फंडामेंटली कंपनी कैसी है, बिजनेस मॉडल कंपनी का कैसा है, टेक्निकल इंडिकेटर्स में कंपनी किस तरह से परफॉर्म कर रही है और फ्यूचर में आपको किस तरीके का रिटर्न मिलने की इससे उम्मीद है, ये सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। इसलिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंफॉर्मेटिव है, तो मेरी रिक्वेस्ट है वीडियो पूरा देखिए। और जब मैं कहता हूं ना पूरा देखिए तो लोग 4-5 मिनट के बाद में ना सांस भर जाती है और लोग निकल के जाना शुरू कर देते हैं। भैया ये ना वीडियो कोई आइटम सॉन्ग तो है नहीं, इसलिए प्लीज थोड़ा बोरिंग भी लगे तो भी अगर कुछ नया सीखना और आप सचमुच में सीरियस इन्वेस्टर हो तो मैं आग्रह करूंगा कि वीडियो पूरा देखें, तभी आपको फायदा होगा। अदरवाइज आप अभी भी जाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि 4 मिनट बाद भी आपको सीखना तो है नहीं। तो कोशिश यही करिए कि वीडियो को, हर वीडियो को, मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वीडियो इंपॉर्टेंट है, इंफॉर्मेटिव है। लॉयड स्टील का पूरा एनालिसिस करते हैं इस वीडियो में। और हां, आगे बढ़ने से पहले अभी ही आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो एनालिसिस के बेस पे मैं आपके लिए लाता रहूंगा हमेशा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले नजर डालते हैं कि ये कंपनी लॉयड इंजीनियरिंग या लॉयड स्टील कह लीजिए, उसका बैकग्राउंड क्या है। तो आप ये देखिए, सबसे पहली बात तो ये दोस्तों कि ये हैवी स्टील इंडस्ट्री में काम करती है। मतलब आपने देखा होगा बड़े बड़े बॉयलर्स जो होते हैं ना, बहुत बड़े बड़े मशीन्स होती है जो कि न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में यूज होती है और जो बहुत बड़ी फैक्ट्रीज में यूज होती है। तो वो सारे बनाने का काम, वैसी चीजों को बनाने का काम जो है वो लॉयड स्टील्स करती है। इसलिए ये टाटा स्टील से अलग है, JSW steel से अलग है, क्योंकि इसका सेगमेंट भी अलग है। सो आपको ये चीजों का जरूर ध्यान रखना चाहिए। अब बात करते हैं कि इसमें देखो, सबसे पहली बात तो यह है कि हैवी इक्विपमेंट, मशीनरी और हाइड्रोकार्बन के जो सिस्टम्स है, ऑयल एंड गैस की कंपनीज है, रिफाइनरीज है, उन सब के आइटम्स बनाती है, उस सब के प्रोडक्ट्स बनाती है, मतलब उनका स्ट्रक्चर। अब देखिए ये इसका रेवेन्यू कहां कहां से आता है कि ये हाइड्रोकार्बन सेक्टर को एड्रेस करती है, जिसमें बॉयलर्स बनाती है, वेसल्स बनाती है, ठीक है, हीट एक्सचेंजर्स बनाती है। स्टील सेक्टर जिसमें ये मेल्टिंग शॉप इक्विपमेंट बनाती है, रोलिंग मिल इक्विपमेंट, ये सारे भारी भारी नाम और भारी भारी चीजें, दोनों भारी है। कंपनी के शेयर लेकिन की प्राइस भारी नहीं है। हाँ, यही मैं आपको बाद में बताने वाला हूं।
न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है, जैसे भाभा एटॉमिक रिसर्च है, बार्क, उससे इसका टाई अप है, उसको ये प्रोडक्ट सप्लाई करती है। और इसके अलावा जो पोर्ट्स है, जो अडानी पोर्ट्स हो गया आपका, जेएनपीटी हो गया, इस तरह से बड़े बड़े पोर्ट्स में जो चीजें लगती है वो भी ये बनाती है। अब इसने दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि इसका अगर आप सेक्टर वाइज ब्रेकअप देखोगे तो अलग अलग इंडस्ट्रीज में अलग अलग इसके कस्टमर्स हैं। जैसे आप देख लीजिए, कोचिन शिपयार्ड को ये अपने इनका क्लाइंट है, गोवा शिपयार्ड इनके क्लाइंट है, Bharat Petroleum, Coromandel, Gas Authority of India Limited, Finolex, Indian Oil, HP, Aditya Birla Group, ये सारे इनके क्लाइंट है। लेकिन इनका जो सबसे ज्यादा जो पैसा आता है वो आता है पावर सेक्टर से। अभी ये जानना जरूरी है कि आप ये समझ लें कि ये घास का जो एक ढेर है उसमें से सुई ढूंढ के निकालनी है, तो वैसी बातें सुनने के लिए वीडियो को ध्यान से देखिए और पूरा देखिए। तो मैं बता रहा हूं आपको कि इस कंपनी के इतने सेक्टर्स के बावजूद सबसे ज्यादा जो इसका प्रॉफिट आता है, रेवेन्यू आता है, वो आता है पावर सेक्टर से। इसलिए इसके जो क्लाइंट पावर सेक्टर में है वो इसके लिए दूध देने वाली गाय की तरह से है, कैश काउ जिसको बोलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कि इसके बाकी सेक्टर्स से, स्टील से 16%, सिविल से 13% और कार्बन से 13%। तो अभी इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि पावर सेक्टर से अगर 50% से ज्यादा प्रॉफिट रेवेन्यू आ रहा है, इसका मतलब अगर पावर सेक्टर ग्रो करता है तो सीधा फायदा लॉयड स्टील्स को मिलने वाला है उसका, ये समझिए। अब आगे बात करते हैं तो इन्होंने अपनी कैपेसिटी बढ़ाई है अभी कुछ टाइम पहले, अपनी फैक्ट्री वगैरह की साइज रीब्रांडिंग करी है अभी की है 25 जुलाई 2023 को इन्होंने अपना नामकरण संस्कार करके और उसको लॉयड स्टील्स को कह दिया लॉयड इंजीनियरिंग। रीजन क्या है? रीजन ये हो सकता है कि ये स्टील के अलावा बाकी सारे मेटल्स में भी काम करना चाहते हो, तो कल को अगर ये एल्यूमिनियम में काम करें तो लॉयड स्टील्स, तो वो लोग कहेंगे तो स्टील वाली कंपनी है, तो कंफ्यूजन ना हो। इसलिए दोस्तों ब्रांडिंग का बहुत बड़ा फर्क पड़ता है। आप हमेशा ये ध्यान रखिएगा कि ब्रांड जो होता है ना वो एक तरीके का एक प्रॉमिस होता है जो एक क्लाइंट के और एक कंपनी के बीच में होता है। तो अगर मान लीजिए मैं कहूंगा कि आपने ऐसे कई बार और भी एग्जांपल्स देखे होंगे, अगर अमूल जो है वो दूध बनाता है और अमूल ही अंडरगारमेंट्स, बनियान, टी शर्ट ये सब भी बनाता है, अगर अंडरगारमेंट्स भी, तो आप ये देखेंगे कि मिसमैच होता है। तो ऐसी ब्रांडिंग करनी बहुत जरूरी होती है, इसलिए इस कंपनी ने अपना नाम बदल करके इंजीनियरिंग कर लिया है ताकि कोई ये ना कह सके कि ये सिर्फ स्टील की कंपनी है। आपने देखा होगा ये प्रॉब्लम आ रही है कोल इंडिया के सामने। हो सकता है कुछ दिनों में आने वाले टाइम में आपको उसका नाम चेंज होता हुआ नजर आए। क्यों? क्योंकि कोल इंडिया है, साथ में NTPC, National Thermal Power Corporation. अब वो ये कह रहे हैं जी हम तो ग्रीन एनर्जी में भी जा रहे हैं, लेकिन हमारे नाम के सामने ना थर्मल का ठप्पा लगा हुआ है। इसलिए इस कंपनी ने समझदारी दिखाते हुए अपनी ब्रांडिंग पहले से चेंज कर ली। तो ये एक इंटेलिजेंट डिसीजन इस कंपनी का माना जा सकता है। अब आगे बात करते हैं कि प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग 12% से बढ़ा ली। भैया यहां तो कंपनी शेयर होल्डर्स को माल बेचती है, यहां ये लोग शेयर खरीदते हैं। आपको पता है शेयर क्यों खरीदा जाता है? कंपनी बायबैक कब करती है? वो दो ही कंडीशन में करती है। या तो शेयर की जो प्राइस है ना वो जरूरत से ज्यादा नीचे गिर चुकी हो मार्केट में, तो प्रमोटर सोचता है कि मैं सस्ते में अपनी शेयर होल्डिंग बढ़ा लूं, क्योंकि जितनी शेयर होल्डिंग रहेगी उतना कंट्रोल रहेगा। तो एक तरीका तो ये होता है। और दूसरा जो होता है वो ये होता है, बायबैक जो होता है कुछ स्पेशल सिचुएशंस में किया जाता है। उसके कई वजह हो सकती है, कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर में चेंज करना हो या कोई तरीके के और डेवलपमेंट हो कंपनी में, बट मोस्टली कंपनियां अपना बायबैक तब करती है जब वो अपनी शेयर होल्डिंग बढ़ाना चाहती है। तो कंपनी यहां पर बायबैक कर रही है, इसका मतलब वो चाहती है, जानती है कि हमारा माल ना बड़ा काम का है, इसलिए बाजार से उठा लो इसको, क्योंकि बाद में इस सस्ते रेट में मिलेगा नहीं, क्योंकि हमारा बिजनेस ग्रो करने वाला है, तो सस्ते में पहले अभी ले लो, क्योंकि बिजनेस ग्रो करेगा, एनुअल रिपोर्ट्स में हमें दिखाना पड़ेगा, तो मार्केट में ये माल महंगा हो जाएगा, तो तब हम अगर खरीदेंगे तो हमें महंगे में मिलेगा। तो इस तरह से ये रीजनिंग आपको दिमाग में चलाते रहना चाहिए कि अगर शेयर होल्डर अपनी, प्रमोटर अपनी शेयर होल्डिंग बढ़ाता है तो ये कंपनी की ग्रोथ को शो करता है आमतौर पर। नेक्स्ट दोस्तों देखें तो और सारी चीजें तो है ही इसके अंदर, हमने देख ली है कि इन्होंने अभी जो है ये अपना वारंट को भी कन्वर्ट किया है, हालांकि इसका ज्यादा आप पे असर नहीं पड़ेगा तो इसको अभी फिलहाल छोड़ देते हैं, अपन बाद में बात करेंगे इस पे। अब मैं आपको इसका एक रिसेंट डेवलपमेंट शेयर करता हूं जो कि इसकी कंपनी की जो ओवरऑल आउटलुक है उससे संबंधित है। तो देखिए आपके स्क्रीन पर जो है अभी आपको नजर आ रहा होगा कि Lloyd Engineering Works enters into agreement with BARC for transfer of technology. अब ये बड़ी अच्छी खबर है जो अभी रिसेंटली इसके बारे में आई है कि दोस्तों जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है ना, जो परमाणु ऊर्जा का एक केंद्र है BARC, उसके साथ में लॉयड का एक टाई अप हुआ है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का, और ये इस कंपनी के लिए एक बड़ी अच्छी पॉजिटिव न्यूज है। अब बात करते हैं दोस्तों इस कंपनी के पहले फंडामेंटल्स पे, फिर इसके प्रेजेंटेशन पे चलेंगे। तो पहले हम एक बार फंडामेंटल्स देख लेते हैं। तो आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि यहां पर स्टॉक जो है उसकी 4,900 करोड़ रुपए की दोस्तों इसकी कंपनी की जो है वो मार्केट कैपिटलाइजेशन है, मतलब करीब करीब 5,000 करोड़ रुपए। और इसमें आप देखोगे तो इसने रिटर्न ऑन इक्विटी दिया है दोस्तों 25% से ज्यादा, और रिटर्न ऑन कैपिटल इन्वेस्टेड दिया है इसने कैपिटल एम्प्लॉयड 29% से ज्यादा। स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 124 है, वो तो बहुत ज्यादा है भाई, 20, 25, 30 तक समझ में आता है, बट 124 है। पर दोस्तों 124 क्यों है ये भी हमें पता होना चाहिए, इसको हम आगे चेक करते हैं। बाकी डिविडेंड इसने दिया है 0.21%, और देखिए 5,000 करोड़ रुपए की कंपनी है, लेकिन शेयर की प्राइस कितनी है, सिर्फ 45 रुपए, यानी अफोर्डेबल है। MRF का शेयर नहीं है जो कि 1 लाख रुपए से ऊपर का हो और आदमी देखता ही रहे कि भाई ये लेना है कि नहीं लेना है। तो रिटेल इन्वेस्टर्स के तो आउट ऑफ हैंड होता है वैसा शेयर, बट यहां ये 45 रुपए में आपको एक ओवरऑल अफोर्डेबिलिटी नजर आती है। डेट टू इक्विटी देखो तो काफी कम है, 0.28, जो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसके अंदर।
60% के आसपास होल्डिंग है प्रमोटर की, और इसमें से 1.5% के आसपास इन्होंने प्लेज कर रखा है, यानी शेयर्स को गिरवी रख रखा है। पर क्योंकि परसेंटेज कम है इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। अभी इसके मुकाबले में आप वो अनिल अग्रवाल जी वाला वीडियो मेरा देखा हो वेदांता का, तो आपको पता पड़ेगा कि 68% शेयर होल्डिंग थी और सारी की सारी प्लेज कर रखी है बैंकों को, और जो डिविडेंड आता है वो घुमा फिरा करके खुद ही अपनी जेब में डाल लेते हैं। मतलब कैसे इन्वेस्टर्स को, शेयर होल्डर्स को बेवकूफ बनाया जाता है ना, ऐसी चीजें सीखने के लिए वेदांता अपने आप में एक केस स्टडी है। आपको जरूर वो वीडियो देखने चाहिए, मेरी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप कहोगे तो मैं इसका लिंक भी शेयर कर दूंगा। एनीवेज, यहां मैं आपको जो बताना चाह रहा हूं वो ये बताना चाह रहा हूं कि दोस्तों 1.5% की प्लेजिंग is acceptable, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर। ग्राहम नंबर देखो 4 है और उससे 10 गुना प्राइस है, तो ऑब्वियसली कंपनी थोड़ी सी महंगी अभी प्राइस पर मिल रही है। बट अगर हम इसके बिजनेस मॉडल की बात करें तो यहां देखिए कि ओवरऑल कंपनी प्रॉफिट में है, मतलब 2017 के बाद से कंटिन्यूअसली आप ये नीले रंग की इमारतें देख रहे हो, ये शो करती है कि कंपनी प्रॉफिटेबल है, और यहां प्रॉफिट बहुत तेजी से बढ़ा है। कब से कब तक? जनवरी 22 से और अभी तक में प्रॉफिट बहुत तेजी से बढ़ा है। और हो सकता है यही एक वजह हो कि इनको नामकरण संस्कार करना पड़ गया, अपना नाम बदलना पड़ गया। और आप ये देखेंगे कि प्रॉफिट के मुकाबले में और यहां पर इनकी जो शेयर प्राइस है ना वो बहुत धीमे तरीके से बढ़ी है, जबकि पी रेशियो अभी भी 120 चल रहा है, 124, लेकिन अभी भी प्राइस अंडर वैल्यूड शो कर रहा है यहां पे। तो अपन आगे देखते हैं कि इसके बाकी नंबर्स क्या कहते हैं। देखिए, इससे पहले ये देख लीजिए कि ये एक इंडस्ट्री का कंपैरिजन है, और इसमें आप देखोगे तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स है, थर्मैक्स है, भारत डायनेमिक्स है, जुपिटर वैगन्स है, ये सब इसी फील्ड से संबंधित कंपनियां हैं, पर एग्जैक्टली कॉम्पिटिटर नहीं है। क्यों? क्योंकि टीटागढ़ रेल जो है वो ट्रेन के डब्बे बनाती है, और लॉयड इंजीनियरिंग जो है वो न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए बॉयलर्स बनाती है, स्टील की डिटेल्स चीजें बनाती है। तो एक मान सकते हैं कि मोटा मोटा कंपनी में कंपटीशन है, बट एग्जैक्ट कंपटीशन नहीं है। पर इन सब के मुकाबले में इसकी प्राइस टू अर्निंग रेशियो सबसे ज्यादा है, और इसकी वजह हो सकती है कंपनी की अर्निंग कम होना। प्राइस नहीं, अर्निंग जो है कम होती है तो भी कंपनी आपको एक हाई पी शो कर सकती है, या प्रॉफिट प्राइस तेजी से भागती है तब भी ऐसा होता है। फिलहाल हम लोग इसके नंबर्स पे डालते हैं कि एक्चुअली इसमें क्या हो क्या रहा है। देखिए 2012 के में तो इसकी सेल जीरो ही है, उसके बाद में सेल 510 करोड़ रुपए हुई इसकी 2015 में, और फिर एकदम से डाउन। अब यहां से यहां आप देखेंगे तो इसकी शेयर सेल गिरते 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 भैया पिछले साल हो गई 50 करोड़। यार ऐसी कंपनी जिसकी सेल 500 करोड़ से 50 करोड़ रह गई हो, मतलब कंपनी पूरी तरह से एक तरह से बर्बाद हो चुकी थी। लेकिन पिछले ही साल से इस साल में इसने 313 करोड़ की सेल दी है, यानी कि करीब करीब 6x। दोस्तों ये वजह समझ में आई है आपको पी रेशियो हाई क्यों हो रहा है? क्योंकि एक साल में इसकी सेल बढ़ी है 6x, 6 गुना। प्रॉफिट कितना बढ़ा है दोस्तों? प्रॉफिट को भी देख लेते हैं, 5 से 53 करोड़, यानी 10 गुना। तो एक साल में कंपनी का प्रॉफिट 10 गुना बढ़ गया है। दोस्तों ये थोड़ा सा ये मान करके चलिए ये नॉर्मल बिहेवियर नहीं है, पर इसमें क्या राज छुपा है वो भी हम लोग देखते हैं आगे वीडियो में, बने रहिएगा। और दोस्तों अब वो टाइम आ गया है जब आप वीडियो छोड़ के जाने वाले होते हो, तो प्लीज वीडियो में जाना मत, यही बने रहना, जाओगे तो नहीं ना, क्योंकि थोड़ी और टेक्निकल एनालिसिस तो भी शेयर ही नहीं किया है और कंपनी की और बाकी डिटेल्स प्रेजेंटेशन ये भी बाकी है। मैं बहुत जल्दी कवर करूंगा क्योंकि डिटेल्स बाकी की मैं रखूंगा मेंबरशिप वाले वीडियो में, उसके मैं एक लंबा चौड़ा वीडियो शेयर कर दूंगा, लेकिन यहां पर सिर्फ बेसिक डिटेल दे पाऊंगा, अदरवाइज बाकी सारे मित्र कहेंगे सर बहुत लंबा लंबा वीडियो बनाते हो। <laughs> I am so sorry दोस्तों, मैं आपसे आपके समय की पूरी कदर करता हूं। <clears throat> चलिए यहां देखते हैं हम लोग, और 76% डिविडेंड दिया, डिविडेंड इन्होंने अभी भी दिया, तो रिसेंटली कंपनी ने अच्छा परफॉर्म करना शुरू किया है। अब हम इसमें बाकी तो डिटेल्स में नहीं जाए, लेकिन दो चीजें मैं आपसे जरूर शेयर करूंगा। पहली चीज कैश कन्वर्जन साइकिल, इनका पैसा ना फंसा हुआ रहता था, 1100 दिन में जाकर के वापस आता था, और अब ये आने लग गया है कितना, 208 दिन में। उससे पहले मतलब पिछले साल तक इनका 1500। अच्छा ये है दोस्तों वजह इसकी, अब समझ में आ रहा है कि 1500 दिनों में इनका पैसा वापस आता था। अब एक साल में 365 दिन होते हैं, तो आप मान लीजिए करीब करीब 4-5 साल का काम तो हो ही गया। तो इनका पैसा 4-5 साल से फंसा हुआ था, वो पैसा पिछले साल रिकवर हुआ है, जिसकी वजह से इनका एक तो कैश कन्वर्जन साइकिल 208 दिन पे आ गया है, दूसरा इनकी प्रॉफिटेबिलिटी एकदम से इंक्रीज हो गई है। यानी कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से इस कंपनी का पैसा एकदम से जो अटका हुआ था वो वापस आया है। अब इन्होंने कहीं मैनेजमेंट ने कोई पूजा वूजा कराई हो तो मुझे पता नहीं है, बट ये एक अच्छी न्यूज है कंपनी के लिए। और इसी की वजह से दोस्तों देखो आप FII जो है उन्होंने अपनी होल्डिंग थोड़ी थोड़ी इसमें लेनी शुरू कर दी है, 0.03%। हालांकि ये कुछ भी नहीं है, बट फिर भी एक डायरेक्शन तो है ही। अब कंपनी की जल्दी से एक बार टेक्निकल्स पहले देख लेते हैं, फिर या प्रेजेंटेशन पहले एक बार देख लेते हैं। दोस्तों देखिए कंपनी का अगर आप बाकी चीजें तो मैंने बताई दी है, बट आप ओवरऑल देखें तो ये रीब्रांडिंग इन्होंने करी है। आप देख सकते हो यहां पर कि कंपनी का नाम पहले क्या था, एक सेकेंड ना दोस्तों थोड़ा, हाँ तो ये देखिए ये सारे सेक्टर्स है जिनमें कंपनी काम कर रही है, यानी कि ये बॉयलर प्लांट वगैरह बनाती है, और साथ में इसकी प्लस पॉइंट्स क्या है ये आपको जरूर देखने चाहिए, क्योंकि ये यूएसपीज होती है। यूएसपीज का मतलब यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन, यानी इस कंपनी को कौन सी चीजें खास बनाती है। पहली चीज सिंगल लोकेशन मैन्युफैक्चरिंग, तो इन्होंने कहा एक ही जगह इनकी सारी मैन्युफैक्चरिंग होती है, इसलिए सारी चीजें ठीक से बन पाती है। और टेक्नोलॉजिकल बैंडविड्थ टाई अप्स, तो इन्होंने काफी लोगों से मतलब काफी कंपनी से जैसे LEW से टाई अप कर रखा है ताकि इनकी टेक्नोलॉजी अपग्रेडेड रहे। 4 डेकेड्स का इनको एक्सपीरियंस है, यानी 40 साल से इसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, तो ये एक्सपीरियंस है। और मल्टीपल प्रोडक्ट ऑफरिंग्स है, तो ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक अकेली ही प्रोडक्ट पे टिके हुए हैं, एक अकेली लाइन पर। तो ये इस कंपनी को एक तरीके से प्रॉफिटेबल बनाती है कि भाई ये इनकी यूएसपी है। अब स्ट्रेटेजिक प्लान, लोकेशन वगैरह ये सब हम बाद में देखेंगे, अभी नहीं देख सकते। ऑर्डर बुक आप देख लो, साफ तौर पे ऑर्डर बुक यहां पर नजर आ रही है इनको कि ये पावर सेक्टर से 54% के ऑर्डर हैं, बाकी स्टील से 10% है और बाकी सब जगह से भी छोटा छोटा ऑर्डर है। ये कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं जो आप देख सकते हो, भारी भरकम शक्ल से तो मिसाइल जैसे लग रहे हैं, लेकिन एक्चुअली ये हैं बॉयलर्स। तो आप ये देखिए, ये है और ये है दोस्तों इनकी असली पूंजी। ये सारे वो ब्रांड्स हैं जिनके साथ में ये काम कर रहे हैं। आप देख रहे हो यहाँ पर Total, IFFCO, L&T, GAIL, Indian Oil, Bharat Petroleum, Welspun, सारे बड़े बड़े ब्रांड्स लॉयड से जुड़े हुए हैं। इसका मतलब कंपनी को ये एक तरीके का कंटिन्यूअस बिजनेस देने की योग्यता रखते हैं। तो ये एक अच्छी बात है इसके अंदर। अब सीधे नंबर्स हम उस पर चलते हैं जो कि इसके फाइनेंशियल नंबर्स हैं। ये देखिए यहां ना, ये थोड़ी सी नजर डाल लीजिए। रेवेन्यू की बात करें हम लोग तो देखिए दोस्तों, ये पहले कम हुआ था, ये 114 करोड़, पहले 9 करोड़ था, फिर 114 करोड़, फिर कम हुआ, फिर 50 करोड़ पे रह गया और एकदम झटके से 312 करोड़। और उसकी वजह यही है कि इनका ये जो पैसा फंसा हुआ था 500-1500 दिन में आता था, वो जल्दी आना शुरू हो गया। एबिटा पहले से इंप्रूव हुआ है और रिटर्न रेशियोज भी सारे इंप्रूव हुए हैं। पर दोस्तों अब हमको ना इस पे नजर रखनी पड़ेगी आने वाले टाइम में कि ये जो एकदम से पैसा आया है वो एक ही बार आया है या आने वाले टाइम में बिजनेस भी इनका कंटिन्यूसली इंप्रूव होता रहेगा। सो दोस्तों ये सारी चीजें इनके प्रेजेंटेशन में। टेक्निकल्स पे एक बार नजर डाल लेते हैं। टेक्निकल्स देखिए, एक सेकेंड ना दोस्तों, टेक्निकल्स मैं शेयर करता हूं आपसे। ये मेरे से लॉगिन मांगेगा पहले, बस दोस्तों एक सेकंड दीजिए। थोड़ा सा एक बार मैं जरा इसका टेक्निकल्स का शेयर करता हूं आपको, एक मिनट। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने लॉयड का टेक्निकल चार्ट है और आप साफ तौर पे देख सकते हैं कि इसमें 2023 में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट बिल्डअप हुआ है। यानी पहले तो कोई वॉल्यूम था नहीं, फिर 2022-23 के अंदर बहुत जबरदस्त वॉल्यूम आया और फिर से वॉल्यूम एकदम से गायब हो गया और प्राइस इसकी ना एक चैनल में चल रही है। तो दोस्तों इस समय मेरा आपको सजेशन यही रहेगा कि इस पे ना आपको थोड़ा दिन नजर बना के रखना है, क्योंकि ये एकदम से वॉल्यूम का कम होना ये थोड़ा सा एक हल्का सा चिंता की विषय है। आप इस पे नजर बना के रखिए और जब ये ट्रेडिंग वापस बढ़ने लगे तो इसका एक अपट्रेंड आने के चांसेस दिख रहे हैं। सो मैं आपको कहूंगा कि कम से कम आप एक क्वार्टर यानी क्वार्टर 2 को आप कम से कम कंसिडर करें, 2 3, इस पे आप इसके ऊपर ऑब्जर्व करके रखिए। कंपनी में पोटेंशियल निश्चित रूप से है, पर आने वाले दिनों में ये किस प्रकार से परफॉर्म करेगी ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। हालांकि ये एक पॉजिटिव चीज मैं बता दूं कि इसके पास एडवांस में ऑर्डर्स पड़े हुए हैं दोस्तों, तो इसलिए कंपनी के साथ में कोई ऐसी प्रॉब्लम है नहीं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूं स्क्रीन पर ना, ताकि आप इस चीज को आप भी कन्विंस हो जाए इस चीज से। लेकिन मैं आपको हमेशा कह रहा हूं कि जल्दीबाजी में डिसीजन कभी भी ऐसे कंपनीज में नहीं लेना चाहिए। आप ये देखिए, इनके पास में ऑर्डर बुक एडवांस में रखी हुई है और वो मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखिए, यहां आप देख रहे हैं इस स्क्रीन पर अगर आप नजर डालेंगे तो यहां पर ऑर्डर बुक अप्रैल 2023 तो 683 करोड़ रुपए के ऑर्डर्स जो है वो अप्रैल तक इनके पास में है। अप्रैल से लेकर जून तक यानी 3 महीने जो थे 2023 के, इसमें 245 करोड़ रुपए के ऑर्डर्स इनके पास में हैं। और अगर आप बात करेंगे कि जून 2023 को टोटल ऑर्डर्स कितने हैं, 816 करोड़ रुपए, उसमें से 50% के आसपास जो है वो इनके 54% किसके हैं, पावर सेक्टर के ऑर्डर्स। तो कंपनी के पास ऑर्डर्स की कोई कमी नहीं है। अब इनको एग्जीक्यूट करती है किस तरह से और बिजनेस किस तरह से टर्न अराउंड करती है, इस पर डिपेंड करेगा कि ये कंपनी आने वाले टाइम में आपको किस प्रकार के मल्टीबैगर रिटर्न्स दे सकती है। सो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि मेरा एक डिटेल्ड एनालिसिस आपको अच्छा लगा होगा। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको इस वीडियो में क्या अच्छा लगा है। और हाँ, रोज मैं 4:15 बजे आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, वो क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा क्योंकि उसके बेसिस पर मैं कंटेंट को आपके लिए इंप्रूव करता हूं और आपके हिसाब से ढालने की कोशिश करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना आपकी जिम्मेदारी है जो मैं आपको दे रहा हूं। हर व्यक्ति को शेयर कीजिए और लाइक जरूर करिए दोस्तों इसको। और हां, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। मैं आपसे मिलता हूं जल्दी एक और वीडियो में बहुत सारी नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक जय हिंद।